आधे से ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि मैम हमें बालों के लिए कोई ऐसा घरेलू उपाय बताइए, हमारे बाल इतने झड़ रहे हैं, इतने रूखे बेजान होते जा रहे हैं, तो इन बालों को हम कैसे सॉफ्टनेस करें, कैसे अपने बालों की ग्रोथ को बढ़ाएं और कैसे इन बालों को झड़ने से रोकें। तो इन्हीं कमेंट को ध्यान में रखते हुए मैं एक आपके लिए बहुत ही बढ़िया सा घरेलू नुस्खा लेके आई हूँ। इसके थ्रू आप आसानी से बालों को सॉफ्ट, सिल्की और लॉन्ग बना सकते हो और जो आपके बाल झड़ रहे हैं वो बिल्कुल भी नहीं झड़ेंगे। लेकिन इसके लिए आपको वीडियो पूरा देखना है, कोई भी स्टेप को बिल्कुल मिस नहीं करना है, नहीं तो आपको वो रिजल्ट नहीं मिलेगा जो आप चाहते हैं। तो चलिए बिना देर के वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप दुनिया के कौन से कोने से इस वीडियो को देख रहे हो। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ देखिए मैंने अपने घर में लगाया हुआ है, देखिए मीठा नीम, जो कोई इसको बोलते हैं कड़ी पत्ता। तो देखिए ये जो कड़ी पत्ता होता है ये बहुत ही बढ़िया होता है हमारे बालों की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए और बालों को झड़ने से रोकने के लिए। और देखिए चाइनीज जो लोग होते हैं उनकी बाल बहुत ही बढ़िया सिल्की होते हैं, लॉन्ग होते हैं। तो फ्रेंड्स ये ज़्यादा सेवन करते हैं कड़ी पत्ता का, तो इसीलिए हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं कड़ी पत्ता का। और ये हम लगाएंगे अपने बालों में। और इनका अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा खाने में यूज़ करोगे, जैसे कि हम पोहा बनाते हैं, नमकीन चावल बनाते हैं, कोई भी ऐसे जो बनाते हैं उसमें हम कड़ी पत्ता डालते हैं, लेकिन उसमें हम चार पांच पत्ते डालते हैं। अगर आप उसकी जगह पर आप थोड़ा उससे ज़्यादा डालेंगे तो उससे आपको बढ़िया रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि जो ये कड़ी पत्ते होते हैं वो हमारे बालों की ग्रोथ को बहुत ही बढ़िया से तेज़ी से ग्रोथ करता है और बाल इससे बिल्कुल भी नहीं झड़ते हैं। तो इससे हम देखिए घरेलू नुस्खा तो बनाएंगे ही, लेकिन हम खाने में भी इसका यूज ज़्यादा करेंगे तभी हमें वो रिजल्ट मिलने वाला है। तो चलिए अब हमें इसका बनाना है कुछ ऐसा उपाय। तो देखिए क्या करेंगे, जो भी हमने कड़ी पत्ते लिए हैं उसकी पत्तियां हमें निकाल लेनी है। तो यहाँ मैंने पत्तियां देखिए कड़ी पत्ती की निकाल ली है और अब हम लेंगे मिक्सी का जार। तो आप देखिए मिक्सी के जार में जो भी आपने पत्तियां ये निकाली है वो सारी इसमें डाल लीजिए। अब आपको करना क्या है कि इसमें थोड़ा पानी डाल देना है और इसको हमें ग्राइंड करना है। तो देखिए जो हमने प्याज लिए हैं उसको हम साइड में रखेंगे और वो हम बाद में यूज़ करेंगे, इसके साथ में हमें यूज़ नहीं करना है। तो क्या करना है कि थोड़ा हम यहाँ पे पानी डाल देते हैं। फ्रेंड्स वीडियो को फुल देखना है, बिल्कुल भी वीडियो को कोई भी स्टेप मिस नहीं करना है, नहीं तो आपको वो रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो यहाँ देखिए मैंने पानी डाल दिया है और अब जो मैंने वो डंडियाँ निकाली है उसको भी हम तोड़ के इसमें डाल देंगे, क्योंकि ये जो डंडियाँ होती है ये भी बहुत बढ़िया काम करती है बालों की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए। तो चलिए मैं ये डंडियाँ भी इसमें डाल देती हूँ और अब मैं इसको कर लेती हूँ ग्राइंड। तो यहाँ मैंने देखिए इसको ग्राइंड कर लिया है और अब हम क्या करेंगे, कोई भी बाउल कटोरी में इसको छान लेंगे। तो देखिए मैं यहाँ पे इसको छान लेती हूँ और बहुत ही ये आसानी से छन जाता है और अच्छे से इसका जो भी कस है वो सारा हम निकालेंगे। अब हम कुछ इसमें ऐसा मिलाने वाले हैं जिससे क्या है कि हमारे बाल की जड़ें मजबूत हो। तो यहाँ हम लेंगे एक प्याज। तो देखिए प्याज को हमें अच्छे से छील लेना है और इसको देखिए मैं यहाँ पे छील लेती हूँ। प्याज को मैं छीलती हूँ और तब तक आप मेरे वीडियो को लाइक कर दें और शेयर ज़रूर करें, क्योंकि अभी देखिए सभी को ये प्रॉब्लम होती है, लेडीज हो, जेंट्स हो या फिर हो बच्चे, तो उनको भी बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। और ये जो सोल्यूशन हम बना रहे हैं ये आप बच्चों के भी देखिए लगा सकते हो बालों में। तो फ्रेंड्स बहुत ही बढ़िया काम करता है, कोई भी इसके साइड इफेक्ट नहीं होते हैं। तो आप ज़रूर इसको ट्राई करिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि ये कितना बढ़िया रिजल्ट देता है। तो यहाँ देखिए मैंने प्याज को छील लिया है, अब मैं इसको किस लूँगी। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि आप दुनिया के कौन से कोने से इस वीडियो को देख रहे हो। तो देखिए यहाँ मैं प्याज को ग्राइंड कर लेती हूँ अच्छे से। तो फ्रेंड्स ये जो सोल्यूशन हम बना रहे हैं ये देखिए बहुत ही बढ़िया से काम करता है बालों की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए। अभी के टाइम में बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं, जब गर्मियाँ आती है, बारिश के जो मौसम होता है वो ख़त्म होने के बाद गर्मियाँ आती है तो उस टाइम हमारे जो बाल होते हैं वो इतने चिपचिपे हो जाते हैं, इतने हम जब भी कंघी करते हैं तो हमारी कंघी में इतने सारे बाल आते हैं और हमें बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है, चिंता होती है और उस चिंता की वजह से ही हमारे बाल और ज़्यादा झड़ने स्टार्ट हो जाते हैं। तो हमें सबसे पहले तो ये होता है कि देखिए जितना हम गर्मी में पानी पिएंगे तो हमारे सेहत के लिए बहुत ही बढ़िया ये काम करता है। कोई भी हमें ऐसा प्रॉब्लम नहीं होती है, ना कोई स्किन की ना कोई बालों की। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि हमें पानी भरपूर पीना चाहिए। और यहाँ देखिए मैंने जो सोल्यूशन बनाया है उसको मैं यहाँ पे आपको लगा के भी दिखाती हूँ। तो देखिए मेरे जो ये बाल है वो सामने की साइड में छोटे ज़रूर है, लेकिन अभी देखिए जो मैं ये लगाने वाली हूँ इससे क्या है कि हमारे जो ये बाल होते हैं घुंघरालू या फिर कड़क कड़क टाइप के हो जाते हैं तो वो अच्छे से सॉफ्ट इससे बनते हैं। तो सप्ते में अगर हम ये दो बार यूज़ करेंगे तो बहुत ही बढ़िया हमें रिजल्ट मिलेगा। और देखिए तो देखिए हमें ये कब लगाना है, जब हम बालों को धोने जाएं उससे एक घंटा पहले हमें ये लगाना है। तो फ्रेंड्स इस तरह से देखिए हमें जड़ों में लगाना है, ताकि क्या है कि जड़ों में ये बाल जो कच्चे हो जाते हैं जड़ें हमारी, तो प्याज हमने इसमें डाला है तो प्याज ये बहुत ही बढ़िया काम करता है, जड़ों को मजबूत करता है और बालों को झड़ने से रोकता है। और जो कड़ी पत्ता हमने डाला है ये क्या होता है कि बालों को मजबूत बनाता है और जो बाल एकदम ख़राब हो जाते हैं, टूटने लगते हैं, तो वो अच्छे से उसकी ग्रोथ करता है। तो इसीलिए हमने ये कड़ी पत्ता और प्याज का यहाँ पे यूज़ किया है। तो देखिए इस तरह की जो दवाइयाँ बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली में आती है और ये जो दवाइयाँ हम लेके आते हैं बालों के लिए तो ये इतना काम नहीं करती है। चाहे हम अपने लिए कोई दवाई लेके आए या फिर बालों के लिए कोई शैम्पू तेल लेके आए तो वो इतना काम नहीं करता है। जब भी हम उसको यूज़ करते हैं तब तक वो अच्छा रिजल्ट देता है, लेकिन उसको हम बंद करें और हमारे बाल इतने और ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं, उसके बहुत से ऐसे साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। और ये जो हम घरेलू नुस्खा बनाते हैं इसके देखिए कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं, बिल्कुल भी हमारे बालों को कोई ख़राब नहीं करता है, बहुत बढ़िया ये रिजल्ट देता है। तो इस तरह से हम बालों को देखिए लगाएंगे और लगाने के बाद हम क्या करेंगे, अच्छे से इसको बांध लेंगे पीछे से और एक घंटा हमें इसको ऐसे ही रखना है, कोई भी हम काम कर सकते हैं दूसरा। और जब एक घंटा हो जाए तो हमें जो शैम्पू हम यूज़ करते हैं हर रोज़, वो शैम्पू से आपको बालों को वॉश कर लेना है। तो फ्रेंड्स अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये बनाया हुआ सोल्यूशन कैसा लगा, कैसा आपको रिजल्ट मिला। अगर आपको रिजल्ट अच्छा मिला तो मुझे ज़रूर कमेंट करिएगा और आप अगर जैसे मैंने बताया है वैसे ही आप करोगे तो बहुत बढ़िया आपको रिजल्ट मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स इस तरह की वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।